हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे आप सभी? I hope आप सभी ठीक होंगे। हमेशा की तरह आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से हमारे चैनल Inspiring Agricon tech पर। तो दोस्तों, मुझे कई स्टूडेंट्स के कमेंट्स आ रहे हैं कि सर जो Icar exam है उसमें जो सब्जेक्ट हैं क्या हम अपनी चॉइस से वह फिल कर सकते हैं। और यहाँ पे मैक्सिमम स्टूडेंट्स के यह भी डाउट है कि जो उन्होंने इंटरमीडिएट में यानी कि प्लस वन टू में जो सब्जेक्ट उन्होंने पढ़े हैं, यानी कि जिन्होंने फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी पढ़ा है और एग्रीकल्चर सब्जेक्ट उनका प्लस वन टू में नहीं था, क्या वह भी एग्रीकल्चर सब्जेक्ट को फिल कर सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पर मैं ये सारी बातें आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ इस वीडियो के माध्यम से। तो दोस्तों यह वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है, बहुत ही बेनिफिशियल रहने वाली है अगर दोस्तों आप Icar exam की प्रिपरेशन कर रहे हैं। तो दोस्तों इस वीडियो को एंड तक पूरा देखिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो। लेकिन दोस्तों उससे पहले अगर आपने यह चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें दोस्तों, ताकि समय समय पर मेरी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। So let's start the video. दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो। लेकिन उससे पहले दोस्तों आपको मैं यह बता दूं, जो 2020 में जो Icar का एग्जाम हुआ था उसमें क्या हुआ था। वहां पे दोस्तों कई स्टूडेंट्स ने यह कर दिया था कि जो एग्रीकल्चर सब्जेक्ट है वह फिल कर दिया था जब फॉर्म रिलीज हुए। और दोस्तों जो एग्रीकल्चर सब्जेक्ट है वह उन्होंने अपनी इंटरमीडिएट क्लास में बिल्कुल भी नहीं पढ़ा था, यानी कि जो उनकी जो प्लस वन टू की जो क्लास थी वहाँ पर जो एग्रीकल्चर सब्जेक्ट था वह उन्होंने बिल्कुल भी नहीं पढ़ा था और उन्होंने वो फॉर्म भरते समय वहाँ पर फिल कर दिया था। और दोस्तों उन्होंने जब वो फिल किया उसके बाद जो एडमिट कार्ड आए वह भी आ गए और उनको सेंटर भी मिल गया और उन्होंने एग्जाम भी दे दिया और दोस्तों उनकी काउंसलिंग भी हो गई। और दोस्तों आपको मैं यहाँ पे यह भी बता दूं उनकी जो एडमिशन है वह भी हो गई। और दोस्तों वहाँ पे बिल्कुल भी चेकिंग नहीं हुई थी कि उन्होंने प्लस वन टू में कौन सा सब्जेक्ट पढ़ा था। और दोस्तों वहाँ पे जो स्टूडेंट्स थे मैं आपको यह बता दूँ वह बिल्कुल अपने रिस्क पे उन्होंने ये जो स्टेप था उठाया था। और दोस्तों मैं आपको यहाँ पे यह बता दूँ जो 2021 में जो एग्ज़ाम होने वाला है उसमें बिल्कुल भी ऐसा नहीं होने वाला है। आप बिल्कुल उसी सब्जेक्ट को फिल करें जो आपने अपनी इंटरमीडिएट क्लास में पढ़ा हो। दोस्तों अगर आपने वहाँ पे फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी पढ़ा है तो दोस्तों आप फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी को ही फिल करें और उसी की प्रिपरेशन करें, आपके लिए सही रहेगा। क्योंकि अगर आप कोई अदर सब्जेक्ट वहाँ पे डाल देते हैं, अगर आपने वहाँ पे एग्रीकल्चर सब्जेक्ट वहाँ फिल कर दिया जो आपने बिल्कुल भी नहीं पढ़ा है, दोस्तों अगर काउंसलिंग के समय में आपका टेस्ट क्लियर हो जाता है, आप क्रैक कर देते हो Icar और काउंसलिंग में आपका चेक कर दिया जाता है, तो दोस्तों आपको वहाँ पर वो बिल्कुल बाहर कर देंगे, आपको बिल्कुल भी सीट नहीं मिलेगी। ऐसे में मुझे कई स्टूडेंट्स के कमेंट्स आ रहे थे कि जो अभी तैयारी कर रहे हैं एग्रीकल्चर सब्जेक्ट की और जो वो एग्रीकल्चर सब्जेक्ट है उन्होंने प्लस वन टू में बिल्कुल भी नहीं पढ़ा है। और दोस्तों मैं आपको यहाँ पे बिल्कुल भी मना नहीं करता कि आप तैयारी ना कीजिए, आप तैयारी कीजिए, बेशक कीजिए। दोस्तों अगर काउंसलिंग के समय में यह हुआ आपकी चेकिंग होगी तो दोस्तों आपको फिर वहाँ पे दिक्कत होने वाली है, आपको यह बिल्कुल रिस्की रहने वाला है और दोस्तों आपको यह बिल्कुल भारी पड़ने वाली है यह गलती। दोस्तों ऐसी गलती बिल्कुल भी ना करिए, आप वही सब्जेक्ट पढ़िए जो आपने इंटरमीडिएट क्लास में पढ़ा हो। दोस्तों यहाँ पे जो आपके डाउट्स थे, जो भी कंफ्यूजन था, वो मैंने बिल्कुल क्लियर कर दिए हैं जो आपने मुझे कमेंट बॉक्स में आपने क्वेश्चन मुझसे पूछे थे। तो दोस्तों इसके बावजूद भी अगर आप यह गलती कर लेते हैं, जो आपने जो सब्जेक्ट है वो प्लस वन टू में नहीं पढ़ा है और आप वहाँ पे फिल कर देते हैं, दोस्तों आपको ही पछतावा होने वाला है, आप बहुत पछताने वाले हो अगर वहाँ पे चेकिंग होगी, क्योंकि आपके लिए यह बिल्कुल रिस्की रहने वाला है। तो दोस्तों यहाँ पे मैं आपको अंत में यही एडवाइस देना चाहूँगा कि आप उसी की प्रेपरेशन करें, उसी को फिल करें जो सब्जेक्ट आपने प्लस वन टू में पढ़े हैं, तो जिससे आपको बिल्कुल भी रिस्की नहीं रहेगा और दोस्तों आपके लिए यह बिल्कुल सही रहेगा। और यहाँ पे दोस्तों इसके बावजूद भी अगर आपको कोई डाउट्स रहता है, कंफ्यूजन रहता है, कुछ भी आपको पूछना हो दोस्तों आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और दोस्तों आप मुझे इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर में फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको दोस्तों डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दोस्तों आप मुझे यह भी बताइएगा कि आगे कौन सी जानकारी आपको चाहिए, वो भी मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के जरूर भेजिएगा। और कैसी लगी यह वीडियो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए और वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए। और इसी के साथ दोस्तों आगे होगी आपसे मुलाकात, तब तक के लिए ऐसी जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना न भूलें, ताकि समय समय पर मेरी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद।